संबल मेर अभिवार को वे बवाल के बात शांते हैं लेकिन हिंसा के बाद कई खुलासे हो रहे हैं बताया जा रहा है कि हिंसक भीर ने सबूत मिटाने की कोशिश की थी अब इस मुद्दे को लेकर सियासत उबल रही है प्रशासन ने संबल के लिए बाहरी लोगों के लिए दर्वाजे कुछ दिनों के लिए पंद कर दिये हैं लेकिन राहुल गाधिय और अख्ली शादो दोनों ही संबल जाने की बात के रहे हैं अकलीश रादोनी सरकार पर आरूप रगाते में कहा कि संबल जाने से क्यों रोका जा रहा है सवाल ये कि जब प्रिशासन ने संबल में बारी लोगों की एंट्री रोक रखी है तो विपक्षी निता संबल जाने पर क्यों औरे है क्या फिर से संबल कवाहौल बिगारने की कोशिश है दो टूक में करेंगे चर्चब प्रिपक्ष न जाएं वहां वहां पर जो लोग परिशानी और तक्रीब में हैं उनकी बात ना सुन पाएं इसलिए इंटरनेट बंद है वहां पर कोई जा नहीं सकता है हमारे दो दो लीडर ओपोजिशन हैं दोनों हाउस के दोनों जाना चाहते हैं आज लेकिन दोनों को जाने की परिविशन नहीं दे रहे हैं अगर हम भी अगर यहां से चल दें मांज़ी अभी अभी गेट बंद कर देंगे हमारे बाद जिस परकार की वहां परिस्चती बनी यह कहीं ना कहीं समाजबादी पाइटी का जो आपसी बर्चस्की लड़ाई है उस बर्चस्की लड़ाई के कारण ही ऐसा हो पाया है समाजबादी पाइटी के लोग का बड़ा दंगा कराने का जो एजंडा था वो हमारी सरकार की पुलिस प्रसासन के सजगता के कारण ये उसमें सफल नहीं हो पाए और जो लोग चार लोगों के मृत होई है वो दुखद है लेकिन जो अब तक एवडेंस जो जानकारी प्राफ्ट हो रही है कि उन्हें जो चोट लगी है वो ऐसे हत्यारों से है जिसका पुलिस परियोग नहीं करती और दंगाईयों के जहां वो फायर कर रहे थे वहां काफी मंदरा में 315 बोर रैफल के 32 बोर के और यहां तक के के 9 अमेम के भी कार्टूस के खोके काफी मात्रा में मिले हैं किसी प्रकार की कोई हिंसा न भड़कने पाए सभी राजनेतिक दलों से अपील वहां के जिला प्रशासन ने की है मेरा यह मानना है कि जब इस प्रकार के प्रतिवंद्र लगाये जाते हैं तो उनका पालन सभी राजनेतिक दलों को सभी व्यक्तियों को करना चाहिए और ऐसे में बड़े सवाल संभल हिंसा के बाद कारवाई बक्षे नहीं जाएंगे दंकाई पुलिस प्रशासन के एक्षन का सर अब संभल में खत्म डर हिंसा के बाद नयाकलेश संभल जाने के लिए अड़े राहुल अखलेश पुलिस को मिला सुराग जल्द खुलेगा संभल हिंसा का राज दंगाईों पर होगी कारवाई पठान और तुर्क के बीच वर्चो सकी लड़ाई इन्हीं सवालों के साथ करेंगे महमानू से चर्चा मिसमजदी जी जोकी समाजवादी पार्डी की निता हमारे साथ जुड़ है दानिश कुरशी जी प्रॉक्ता AIMIM और एके जैन सर पो डिजी पी यूपी हमारे साथ जुड़ है आप सभी में मानू का दो टूक में स्वागत है एके जैन सर आखिर प्रशासन को क्यों ये निर्ड़ा लेना पड़ता है कि कहीं भी ऐसे इंसा या दंगा के तस्पीर सामने आती है तो ये क्यों निर्ड़ा लेना पड़ता है कि बाहरी लोग नाय चाहे वो राजनीतिक हो या सामाजी को कोई भी हो इसके पीछे की वज़ा समझा दीजे तब मैं जो राजनितिक दल की नेता प्रॉकता है उनसे बातचीत करूँ एके जन आवास आ रही है आपको मिसम जैदी जी आखिर क्यों आड़े हैं आप डेलिगेशन बेजने की बात नेता वहाँ जाने की बात अभी तो महाल तो शान्त होने दीजे इसके बाद सब जा सकता है लौट आए हैं अगर हम किसी पेडिश को मिलने जा रहे हैं ज़र उसके लखमों पर मरहम लगाने काम करने जा रहे हैं पर इस ह municipalities हो रही है हम लोग को करने नहीं जा रहे हैं लोग होने के बात जुर जण धंगाईयों ने, जिल लोगों ने तुरात हमावर करात परने इस पॉजिच्वाथ उन्रॉजिक्ष क्या और इस तरहां की देश की अंदर लखरत अनाने का काम जो नेता कर रहे हैं उन पर अंतुष कब लगाएंगे आप नियाएख यावाज को कब तक दबाएंगे कब तक आप कमजूरों को इस तरह से जान देवागते रहेंगे सवाल इस पात को लेकर है कि आप भी चाहते हैं सारे राजनितिक दल चाहते कि पहले शांती स्थापित हो यह आप भी चाहेंगे नहीं तो आद तो आख किस ने लगा दी आख किस ने लगादी और वुच्छें ने तो उसमें तो आप नसाद साब भी गया थे मस्जिद में शुकरवार को क्या करने गया थे तो हमारे सांसर्ट जी गए तो हमारे सांसर्ट जी गए तो हमारे सांसर्ट जी अतनाव अंदुख लेके गए ते क्या हमें क्या पता वो तो आप क्या रहा है कि लेके गए ते कि लेके गए ते कि अब समाजवादी पार्टी से राए तो कुछ जंगा हो तो महुंकि इल्ला कि भाने के सब्सक्राइब कराती है और अज जब गंगा हो तब शमा तर्फ जिदु कराए है अज तो क्या है यहां तो किया है यहां हिंदु-मुस्लिम बिड़ा हुए तो क्या है हैं एक बनाने म हुआ ही था यहां हुआ है क्या तो मेरा सीधा सा सवाल था कि अप्रशाशन को क्यों यह नेड़ा लेना पड़ता है जो इस्तिती परिस्तिती संभल में ऐसे कई मतलब जहां भी होती है कि बाहरी व्यक्तियों केंट्री ना हो चाहे वो राजनीतिक हो सामा जी को कोई भी हो देखिए बड़ा टाइम टेस्टेट फॉर्मूला है अगर बाहर के लोग आएंगे तो लोग बात फिर एकटे होंगे भीड़ लगेगी कोई अपनी बात कहेगा कोई कुछ कहेगा उसी में अगर किसी ने कुछ किसी प्रकार की छेड़ चाल कर भी पत्थर फेक दिया तो वह कोई फिर फिर एक दंगे का रूप ले लेगा और आरो पुनी के उपर लगेगा जो वहां गये हैं इसलिए ऐसे में यह अपेक्षा की जाती है कि कुछ दिन वहां पर कोई बाहरी व्यक्ति ना जाए और प्रशासन को पुलिस को समय मिल जाए इस्थितियां वहां पे सामान ने कर ली जाए मैं इसमें कोई अनुचित बात नहीं मानता हूं जैसे पहले 144 होती थी उसमें एंट्री बैन की जाती है वन सिस्टी थी है बाहरी लोग नहीं आएंगे तो नहीं जाना चाहिए जब बैन खतम हो जाए अब आप जाए लोगों से मिलिए जो भी मरहम लगान और फिर निकल के बाहर आजाए समझ में नहीं आएगा पुलिस को कि क्या किया जाए नहीं तो फिर मामला गरम गरम है राजनी राजनीता हमारे इस गरम मामले पर हाथ कैसे सिख पाएंगे अगर बेर हो गई उन्हें वो तो वहीं कहेंगे क्यों न जाए यहीं वज़ए है मेरा तो बड़ा इसपष्ट मानना है हम लोगों ने भी लॉइन और सिच्वेशन देखी है मैंने इस मेंगनिट्यूट की तो कभी नहीं देखी अपनी सर्विस में मैंने कभी इस मेंगनिट्यूट का पथराओ भी नहीं देखा उत्तर कदेश में मैं समझ में नहीं आरा क् S.S.P. मुरादबाद रहा हूँ, संभल मेरे पास रहा है, मैं संभल जाता था बतौर S.S.P. और हम उस पे बड़ा निगरानी रखते थे क्योंकि सांपरदाई की रूप से संबेदन शीले पर वहाँ पे कभी कोई बड़ी घटना नहीं हुई, थोटी-मोटी घटना होती थी, तुरंत उसको वहीं का वहीं कंटेम कर दिया जाता था, अभी घटना हुई है, बड़ा सा समय मिलना चाहिए, सेतिया सावान ने की जाए, दुर्वान के जाता है, जो जैदी जी कह रहे है अपने नेताओं को भेजने की तयारी, राहुल गादी को भी लगता है, जहां लगे कि हाँ, वोट बैंक वाला मामला है, वहां वो भी चल देते हैं, यह अभी जरूरी है क्या, अभी जो इस्तिती पर इस्तिती है, दखिए अब सबसे पहले तो यह वीडियो देखिए, अब उसके बाद, पूर्व डीजी पी साब से मुझे यह बता दीजिए, यह जो वेपन्स दिखाए जारे है, नहीं नहीं नहीं, सुनिए, सुनिए, मैं तो यह कह रहा हूँ कि सारा जो जुराइम है, वो वहां के यह आतंक बादियों नहीं किया, लेकिन मैं तो यह पूछ नहीं जब सुवाल यह है, वहां के एसपी साब जो है, वो यह कहते हैं कि हम लोगों को जो आदेश मिले थे, नान फैटल वेपन यूज करने के थे, तो नान फैटल की उसमें उसमें है, इस ही लिए तो रोका जारा है, ना जो दो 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 डालेंगे, इसी लिए जो रोका जा रहा है जो दोका जाने की कोशिश की जा रही है वो इसी लिए रोका जा रहा है मुझे लगता है कि ये सलीम जावेद वाली स्टोरी मुझे लगता है ज्यादा दिनी कारगार नहीं रहेगी चीजें उजागर होंगी और सामने आएंगी मैं तो ये पूछ रहा हूँ कि कॉम्पेजेंट आथारिटी ने जो डिरेक्शन दिये थे उसमें अगर वहां की जो जिम्मेदार अधिकारी थे वो फिट नहीं बैठे तो उनके खिलास अब तक कारवाई यो नहीं हुई या होगी या नहीं हो डोक्टर ओधेश अपाधियाजी बीजेपी डेता मारे साज नुडए हैं डोक्टर ओधेश अधियाजी आप लोग कारवाई करते रहे हैं जो भी दंगाई हो जो हिन्सा करने अब भवाली हो लेकिन अधिकारियों पर कारवाई क्योंने हो हो रहे यह चाहते हैं कुरेशी जा रहे हैं और उपर से आप लोग रोग रहे हैं लोगों को जाने के लिए, वहां मरहम कैसे लगाएंगे, पेडित परजलू से मिलेंगे कैसे, पेडित ही है ना? देकि राहुल जी संबल में जो हिंसा हुई है, बहुत ही दुरुवाद के लिए और उसे भी बड़ा दुरुवाद के यह बात है कि वो लोगों का जो दो कुछ हैं वहां पे बड़े-बड़े, एक सांसे साफ़का है, जाइक साफ़का है, उनकी जो आप शी रंजेशन को थी उसको जो है एक हिंसा का रूप किया गया है, यह पूरी दर इस पर चो चुपा है, और अब जानिज भाई जो कह रहे हैं कि प्रशासन को सामने रखकर आपसी रंजेश मिटाई गई है, यह जो आप, यह जो नहीं चीज़े निकल कर सामने आ रही है नहीं जो वर्शासन की लड़ाई की बात कह रहे हैं अरे आपको मरे हैं, भूशासन की हारने वाले अलग गुट्टी तो साफ ने तो आ रहा है, नहीं हो रहा है, जमान चेनल दिखाने यह वाद को उन्हीं के आपना परचसावे नहीं चीज़े नहीं चीज़े नहीं जो लड़ाई है, जो नहीं नहीं के आपको लोग मर गई से एनिक बात कैरेते हैं, जी है तो आप से विस्खिय हैं, पूचे भूरा इंसे, मेरे सवाल है ठीक है दानिश को रह से जी दीक है थेक़्े आगर सवाल पूछी अब पूछी देगे जैके मैं ये कह रहा हूँ कि भारती जन्ता पार्टी के मुताबिक जिन अधीकारियों के director गा का अगर बोड डारेक्शन का वालेशन हुआ है इसको इसको देखिए इसको आप लोग तो राजनीतिक बाश्चारा राजनीतिक सवाल है एक जैंसर से पूछ लेते हैं कुरेशी साथ का जो सवाल है पत्थर आता रहे और कोई ऐसे ऐसे वेपन का इस्तमाल नहों इससे जान जा सके वो पत्थर को केवल इसे क्या है जो होती है जिससे रूका जाता है पुछ रहे तो दीजिए पूछने के दीजिए एक जैन सार से अदेश जी जराशां रही आप शांत रही है जान रही है अदेश पाध्यार बताई अधार शी जी इक एक पल की इंफरमेशन वेंशन ने डिरेक्शन दिया होगा किस तरीके क्या है रगाइव प्रॉप क्या जाए एक जैन सर आप बात तो सुनिया दानिश्पराशी जी बात तो सुना कीजे कितनी देर में उन्होंने इटे उठाए इटे फोड़ी पत्थर बात भी किया को तुरंत एक लेट डाउन ग्रिल है एक लेट डाउन ग्रिल है जो की पुलीस को चिखाई जाती है जिन ट्रेरिंग्ग कॉलेजेजस में कि जब को बल्वाई हो सामनें पत्थराओं कर रहा हो तो किस प्रकार से ओंको डिल इनको वार्णिंग देनी हैं, उसमें स्लाइट बल प्रयोक करना है, उसके बाद टीर गैशयल का और पेलेट्स का रवर्ट बुलिट्स का इस्तमाल करना हूँ वो follow किया गया है मैं देख रहा हुता इसके अंदर उसको follow किया गया है और SP का statement है कि कोई भी lethal weapon इसमें इस्तमाल नहीं किया गया है दंगाईयों के ऊपर हीड के ऊपर lethal weapon का इस्तमाल नहीं किया गया यह SP का statement है मैं वहाँ पर मौके पर नहीं था इसलिए मैं इसको certify नहीं कर सकता पर जो SP ने कहा है वो मैं कह रहा हूं कि lethal weapons का इस्तमाल नहीं किया गया है और वो post-mortem report भी प्रमानित करती है कि 303 या SLR की गोली से किसी से कोई casualty नहीं हुई है उससे जो casualty होती है उससे जो entry wound, exit wound बनते हैं वो बिल्कुल typical अलग होते हैं उसमें साफ पता चल जाता है कि यह जो सरकारी असलहें हैं उनसे है अगर 315 board से कोई के उसमें injury है 315 board तो वो कटा ही है पुलिस इस्तमाल नहीं उनके बोर अलग है अलग होते हैं मिसम जादी जी लेकिन थोड़ी दिन अब इस पर राजनीज से बचना चाहिए अभी संबल को बहां शांती वेवस्ता कायम हो इस बात का हम लोग को जिक्र इस बात को लिकर करना चाहिए एक मिनटा उदेश उपाद्याजी आप क्यों कर दानिज जी को एकाने दीजे ना यह कौन सुनिश्ट करेगा कि दंगाब ना हो और इस तरह करना हो घर गटना ना हो तो कि जो सरकार की लोग है वो घटना में शामिल है अगर अगर आप यह बताईए कि आप क्यों नहीं समाजवादी हों का डेलिकेशन जाने देर हैं किस ब साथ चुपा रहे हैं अगर सब कुछ ठीक है तो आप जाने दीजे आप जनता के सामने बात को आने दीजे क्या रहा और अगर इस तरह को नहीं उठाएंगे लोग सभाव विदान सभा में तो अभी तरह को इस तरह की उच्छितरी कमिटी बैटी है कोई गठाद हुआ है भ और नारे का उद्गोश्ट करते हुए और इस तरह के लोगों को उक्साने का काम करते हैं इसकी वज़ें कि ये डगा हुआ है और इसकिलाव सारवाई हो रही है तो विश्विजी ये बिल्कु सलासा जूट वो रहा है हर चीज इनकी जूट मैं संभलका नवास कूँ मुझ देश्व पाध्याई जी राहुल गाधी या सबाजवाधी पार्टी का डेलिगेशन इसलिए जाना चाहता है कि वहां सबूत करें वहां फोटो कीचे वह तप्तेश करना चाह रहे हैं अरे तो एक बाव बताईए ने समुट तो आ रहे हैं नहीं आरे पर बाद आज पर आज पर नहीं होता क्या वाध्याद नफरट आलो पूर करो और राच करो मैं तो कह रहा हूं न मिसम जैदी जी अगर नहीं सुनवाई हो रही दानिश कुझाशी भी है बैरिस्टर साहब है इनके जो पार्टी के मुखिया है जाए ना हाई कोट जाए सुप्रीम कोट जाए हर जगा सुनवाई होगी ऐसे क्या नयाले पर भी तो भरोसा कीजे अगर आपको सरकारों पर भरोसा नहीं तो नयाले पर भरोसा कीजे पुलिस पर भरोसा नहीं प्रशासन पर भरोसा नहीं रास्ता खुला हुआ है नो प्राइब आप नियाले चाहती तो इस तरह का आदेश इतनी जल्दी देने का कोई उचित नहीं पर आगे आप दोनों पक्षों करेंगे ना आप किसी पर विश्वास तो करेंगे आप खाली कराने कहा पहुच अब किस अब क्यों यह बयान वाजी कर रहे है कि मजजद खाली कराने पहुचे थे वहाँ सब तो इसलिए सवाजवादी पार्टी के नेता जाना चाह रहे है कि मजजद भर जाए और यह नहीं जाचा जाएगा कि किस ने कहा कि पत्थर बरसाईए आप इट पत्थर चलाएए भेड उनमादी भेड को भेड को उनमादी कौन मरा रहा था यह यह तो इसक्नादी पत्थर धो